नवरात्रि आने वाली है और भोजपुरी स्टार्स जुट गए हैं अपनी नवरात्रि एल्बम को लाने में। वैसे भी अब गिने चुने दिन ही बचे हैं, सो दर्शकों को भी अपने सुपरस्टार से काफ़ी उम्मीदें हैं कि वो इस बार जो गाने लाएंगे वो बेहतरीन होंगे हर बार की तरह। लेकिन मार्केट में भाई तो छाया रहता है पवन सिंह का जादू, क्योंकि पवन सिंह के हर बार नवरात्रि के गानों ने धूम मचाई रहती है। लेकिन ताज्जुब की बात यह है कि अभी तक पवन ने नवरात्रि के गानों की रिकॉर्डिंग तक शुरू नहीं की है। पवन इन दिनों अपनी फिल्मों की शूटिंग में इतने ज़्यादा व्यस्त हैं कि उन्हें टाइम ही नहीं मिल पा रहा है। लेकिन हमारे सोर्सेस की माने तो पवन जल्द ही अपने नवरात्रि के एल्बम को लाने वाले हैं, जो कि नवरात्रि के ठीक दो दिन पहले ही रिलीज़ होगा। वैसे भोजपुरी का हर बड़ा सितारा, चाहे वो खेसारी लाल यादव हो, अक्षरा सिंह हो या फिर अरविंद अकेला कल्लू हो, सभी इस वक्त अपने नवरात्रि की एल्बम के लिए बिजी हो चुके हैं। लेकिन अकेले पवन सिंह हैं जो इस वक्त बेफिक्र होकर अपनी फिल्म राजा की शूटिंग कर रहे हैं। वैसे आपको कुछ इंटरेस्टिंग बताना है कि फिल्म राजा में उनका डबल रोल होगा, एक तो इंसान का, दूसरा भगवान का। जी हाँ, फिल्म राजा में पवन सिंह भगवान कृष्ण बने हुए नजर आएंगे आपको। वैसे आपको बता दें कि अक्षरा सिंह इन दिनों अपनी नवरात्रि की एल्बम की शूटिंग में बिजी हैं और जल्द ही उनके सारे गाने आपके सामने होंगे। खेसारी लाल यादव के गाने तो कंप्लीट हो चुके हैं। वहीं प्रदीप पांडे चिंटू भी नवरात्रि में अपना पहली बार एल्बम लेकर आ रहे हैं, जिसमें उन्होंने खुद आवाज़ दी है और इसमें उनका साथ भोजपुरी की जानी मानी गायिका प्रियंका सिंह ने दिया है। सो भाई, इस तरह से तो ऐसा लग रहा है कि इस बार की नवरात्रि काफ़ी स्पेशल होने वाली है, क्योंकि रितेश पांडे, राकेश मिश्रा जैसे कई भोजपुरी के ऐसे स्टार हैं जो अपने नवरात्रि की एल्बम को लेकर आएंगे और धूम मचाएंगे। लेकिन सबसे ज़्यादा इंतज़ार तो पावर स्टार पवन सिंह के गानों का होता है, क्योंकि मार्केट में तो भाई वही छाते हैं। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।